सभी लोग तो आ ही चुके हैं। हर्ष हैंड राइज कर दो, आ गया है तो। नवीन, शिवानंद, हर्ष, शिवानंद हैंड रेज करो जो लोग आ गए हो सब लोग। चलो राइट, सब लोग आ गए हैं। तो देखो कहानी हमारा कहाँ तक पहुँच गया था, कहानी हमारा पहुँच गया था कि सबसे पहले चचा रॉबर्ट हुक आए, है ना, और ये चचा क्या बोल के गए कि जो सेल है वो इस टाइप का होता है साहब, हमने देखिए सेल का डिस्कवरी किया है, पहला सेल मैंने ही खोजा है, इतना तो क्रेडिट मिलना चाहिए। तो चचा रॉबर्ट हुक को पहला क्रेडिट इस बात का मिला कि फर्स्ट सेल आपने ढूंढा है, लेकिन वो डेड सेल है, वो प्लांट सेल है। डेड क्यों है? क्योंकि सुबेरिन का डिपोजिशन है। कौन से प्लांट पे काम किया? ओक प्लांट पे। दूसरा है एवी ल्यूवेनहॉक। एवी ल्यूवेनहॉक ने किस चीज का क्रेडिट ले लिया? फर्स्ट लाइव सेल के डिस्कवरी का क्रेडिट ले लिया, फर्स्ट एनिमल सेल के डिस्कवरी का क्रेडिट ले लिया, बैक्टीरिया को पहली बार ऑब्जर्व करने का क्रेडिट ले लिया, RBC पर पहली बार स्टडी करने का क्रेडिट ले लिया, प्रोटोजोआ को पहली बार डिस्कवर करने का क्रेडिट ले लिया, सबसे पहले स्पर्म की मूवमेंट को देखने वाले साइंटिस्ट इस बात का क्रेडिट ले लिया। तो ये दोनों थे कौन? रॉबर्ट हुक और एंटोन ल्यूवेनहॉक, 1665 और 1667। समय बीतता गया, साइंस की टेक्नोलॉजी भी आगे बढ़ती चली गई, लोगों के अंदर क्यूरियोसिटी तो बहुत भयानक भयानक जागने लगी कि पता नहीं क्या क्या पढ़ लें और क्या क्या जान लें। जैसे जैसे समय बढ़ता गया माइक्रोस्कोप भी अच्छे अच्छे आते चले गए। तो इस बीच में कई सारे लोगों ने काम किया, कई सारे लोगों ने। फिर अब हम अगले साइंटिस्ट का बात कर रहे हैं, जो काम काम का चीज साइंटिस्ट है उसी का हम बस नाम बता रहे हैं आपको। अगला साइंटिस्ट जिसका नाम है मिथाइस स्लिडेन, एनसीईआरटी में पूरा नाम लिखा, बाकी आप इसको शॉर्ट में एम स्लिडेन याद रख सकते हैं। एम स्लिडेन, इसको एम जे स्लिडेन भी कहते हैं, जैसे जॉन भी था, ठीक है, Matthijs John Schleiden, M J Schleiden, ठीक है। और पता ये क्या थे? ये जर्मन बॉटनिस्ट थे, जर्मनी के रहने वाले थे, जर्मन बॉटनिस्ट से। अब बॉटनिस्ट क्या होता है? देखिए बायोलॉजी की मेनली दो ब्रांच होती है, एक होता है बॉटनी और एक होता है जूलॉजी। एक होता है बॉटनी और एक होता है जूलॉजी। बॉटनी वाले मेनली प्लांट की स्टडी करते हैं और जूलॉजी वाले मेनली एनिमल की स्टडी करते हैं। और ऐसा देखा गया है ज्यादातर जूलॉजिस्ट जो होता है वो एनिमल के साथ साथ प्लांट के स्टडी में भी इंटरेस्ट रखते हैं। ये मजाक वाली बात नहीं कर रहा हूँ, ये फैक्ट बता रहा हूँ। पता है जो बॉटनिस्ट होते हैं ना उनका प्योर फोकस प्लांट पर होता है, और जो जूलॉजिस्ट होते हैं ना, देखो यार प्लांट के बिना तो एनिमल रह ही नहीं सकता ना यार। तो अगर आप एनिमल की स्टडी कर रहे हो तो आपको प्लांट का भी नॉलेज लेके ही चलना पड़ेगा। यही कारण है कि आपको हम पूरा बायोलॉजी पढ़ा रहे हैं, अदरवाइज हमारा जो ग्रेजुएशन में मेन सब्जेक्ट वो जूलॉजी है।
और पोस्ट ग्रेजुएशन में भी जूलॉजी और आगे भी जूलॉजी। अब आप ये सोच लो कि हम जूलॉजी का आदमी होकर आपको बॉटनी कैसे पढ़ा रहे हैं, और पढ़ाए जिनको पढ़ाए वो तो जानते हैं। क्या जी प्लांट फिजियोलॉजी समझ में नहीं आया है? लिविंग वर्ल्ड समझ में नहीं आया?
हाँ सर आ
प्लांट एनाटॉमी समझ में नहीं आया था? होता क्या है ना, देखिए जूलॉजिस्ट के पास ऐसा होता है कि उसके पास बोटनी का भी नॉलेज होता है, लेकिन जूलॉजी का भी नॉलेज होता है। लेकिन बॉटनिस्ट ज्यादातर ऐसे होते हैं जो केवल प्लांट के स्टडी को जानकर अपनी नॉलेज को कॉन्स्ट्रक्टेड रखते हैं। अब उसमें भी कुछ ऐसे बॉटनिस्ट होते हैं जिनको अच्छे से बॉटनी का भी नॉलेज नहीं है, दिन रात केवल राजनीति करेंगे, दिन रात केवल राजनीति करेंगे, बच्चों के बीच में उल्टा पुल्टा चीज सिखाएँगे, अच्छे से मॉलिक्यूलर बायोलॉजी भी नहीं रट पाया, अच्छे से ट्रांसपोर्ट इन प्लांट भी नहीं रट पाया, और क्लास में पढ़ाने आ गया, अब बोटनी कहला रहा है। तो खैर बोटनी से पहली बात तो उसका कमी वहीं पर है, जूलॉजी पढ़ता तो दोनों पढ़ना पड़ता उसको, दोनों का ज्ञान होता, बोटनी अच्छा से रट के नहीं आ पाया। तो कुल मिला के आपको हम ये इसलिए कहानी बता रहे हैं, ये फैक्ट भी है, बाकी आगे ट्रिक भी बनने वाला है अभी। इसका मतलब आप समझ रहे हैं कि ये जो एमजे स्लिडेन है, जो जर्मनी के रहने वाले बॉटनिस्ट हैं, ये केवल और केवल किस पे स्टडी करना सोचते होंगे, प्लांट पर। जबकि अभी अगला साइंटिस्ट का मैंने नाम लिख दिया है टी स्वान, ये जूलॉजिस्ट है, और मैं बता दूँ ये जर्मन बॉटनिस्ट है और ये ब्रिटिश जूलॉजिस्ट हैं, ब्रिटिश के रहने वाले जूलॉजिस्ट हैं, ब्रिटिश जूलॉजिस्ट। ये अगले साल की कहानी है, उनके अगले साल बताएँगे, अभी दोनों का कहानी बता रहे हैं। ब्रिटिश जूलॉजिस्ट, बस आपको मैंने यहाँ पे ये कहानी बताई दिया, फैक्ट भी है और ये ट्रिक भी बनने वाला है अभी। बॉटनिस्ट जो है ये ज्यादातर अपना नॉलेज को कॉन्स्ट्रिक्टेड रखता, रखता है। जूलॉजिस्ट जो है इनकी इंटरेस्ट बॉटनी के साथ साथ जूलॉजी में भी होती है, और जूलॉजी इनका मेन सब्जेक्ट है तो जूलॉजी तो इनको पढ़ना ही पड़ता है। तो कुल मिला के अब चलिए इस कहानी को मिटाते हैं, ये ट्रिक आपको समझ में आ जाएगा जब मैं बोलूँगा तो। कुल मिला के मुद्दा ये है कि ये एमजे स्लिडेन ने बहुत सारे प्लांट पर स्टडी किया, बहुत सारे प्लांट पर, डिफरेंट डिफरेंट पर्पस के लिए, कहीं पे स्ट्रक्चर जानने के लिए, कहीं पे प्लांट का फंक्शन जानने के लिए, कहीं किसी प्लांट का लाइफ साइकिल जानने के लिए बहुत सारा काम किया। 1838 की बात है, उससे पहले से काम कर रहे थे। 1838 में इन्होंने अपने काम करने के दौरान जो भी इन्होंने प्लांट के अंदर देखा, बोला मैं इन चीजों को कंक्लूजन्स के फॉर्म में प्रपोज करना चाहता हूँ, साइंटिफिक कम्युनिटी के सामने प्रेस कॉन्फ्रेंस लगा के बोला। आज तो प्रेस कॉन्फ्रेंस क्या होता है कि आप घर बैठे लगा लीजिए प्रेस कॉन्फ्रेंस, कोई दिक्कत नहीं। उस टाइम क्या होता था, सारे साइंटिस्ट एक जगह जुटेंगे, सब लोग अपना अपना मत रखेंगे। अभी तो क्या है कि ऑनलाइन मोड हो गया तो सब कुछ ठीक है भाई, ऑनलाइन पढ़ा रहे हैं, लेक्चर रिकॉर्ड हो जाता है, हमें कोई आपत्ति नहीं है। लेकिन किसी का अगर ऑनलाइन मीटिंग रिकॉर्ड हो जाता है तो आपत्ति हो जाता है उसको। अब पता नहीं भाई मीटिंग में वो कौन सा बात बोल रहा है जो उसका रिकॉर्ड लीक हो जाएगा तो उसको दिक्कत हो जाएगा। तो उस टाइम ऐसा नहीं होता था। उस टाइम अगर आपको जो भी बोलना है, जिसको भी बोलना है, सबके सामने बोलिए खुल्लम खुल्ला।
और सारे साइंटिफिक लोग आते थे। आपको कोई कोई भी थ्योरी देना है, कोई भी प्रपोजल रखना है, रखिए, सब लोग सुनेंगे, अच्छा होगा सेलेक्ट होगा, बुरा होगा रिजेक्ट होगा। अब किसी को अच्छा पता का ज्ञान ही नहीं है तो कुल मिला के सेलेक्ट ही माना जाएगा तब तक। ऐसे ही एमजे स्लीडन ने क्या किया, बोला कि मैं प्लांट पर बहुत स्टडी किया हूँ, मैं प्लांट से रिलेटेड स्टडी के माध्यम से एक कंक्लूजन देना चाहता हूँ जिसका नाम मैं रखूंगा सेल कंक्लूजन। सेल कंक्लूजन। तो साइंटिफिक कम्युनिटी ने इनसे पूछा कि सेल कंक्लूजन में आप क्या बोलना चाहते हैं, स्पष्ट रूप से बोलिए, कंक्लूजन का नाम समझ में आ गया, आप सेल बोलना चाहते हैं। इन्होंने बोला देखिए हम अब तक जितने भी प्लांट का स्टडी किए हैं, मैंने बहुत सारे प्लांट का स्टडी किया है और आज समय 1838 का है, अब मैं चाहता हूं कि मैं अपने स्टडी का कंक्लूजन साइंटिफिक कम्युनिटी के बीच में रख दूं। तो बोला क्या रखना चाहते हैं बोलिए। तो बोला मेरे कंक्लूजन का नाम है सेल कंक्लूजन और मैं इस कंक्लूजन के माध्यम से सभी साइंटिफिक कम्युनिटी को ये बताना चाहता हूं कि all plants are made up of, all plants are made up of cells and their products, मतलब प्रोडक्ट्स ऑफ सेल। तो बच्चे को ये लाइन तो समझ में आ जाता है कि all plants are made up of cell, मतलब जितने भी प्लांट आपको आज दिख रहे हैं, चाहे छोटे से लेके बड़े तक, वो सब सेल के बने हैं। बच्चा को ये लाइन समझ में नहीं आता कि प्रोडक्ट ऑफ सेल क्या है। देखो इन्होंने ए, एक मतलब कंक्लूजन को एक दो लाइन में होगा ना, बाकी तो उसका डिटेल एक्सप्लेनेशन होगा। तो उन्होंने बोला मेरा कंक्लूजन यही है, all plants are made up of cells and their products, मतलब प्रोडक्ट ऑफ सेल। तो उन्होंने बोला एक्चुअली क्या है ना, जितने भी प्लांट दिखते हैं ना वो सब सेल से ही बनते हैं और एक ही सेल मिलके कई सारा सेल बनाता है डिवाइड करके, एक ही सेल मिलके कई सारा, एक से दो, दो से चार, ऐसे कई सारे सेल बनते हैं। और ऐसे कई सारे सेल जब बन जाते हैं, दो चार से आठ, फिर फर्दर, तो फिर क्या होता है डिफरेंट डिफरेंट टाइप का फंक्शन जो डिफरेंट डिफरेंट सेल करता है प्लांट्स के अंदर। और ये जो आपको एक सेल से कई सारे, इसी सेल से ये सारे सेल बने हुए हैं फाइनली, तो इसका मतलब इस सेल का ये सारा सेल जो है प्रोडक्ट है, मतलब ये प्लांट सेल का बना होता है, कोई एक सेल आया है और वही सेल जो है डिवाइड कर करके पूरा प्लांट बॉडी बना दिया, चाहे वो छोटा है कि बड़ा हो, और फिर हर सेल अलग-अलग काम करके पूरे प्लांट का फंक्शन को करवा रहा है। फाइनली सेल ही उसका बेसिक यूनिट है, स्ट्रक्चरल यूनिट है। कुल मिला के प्लांट जो बना ही सेल का है और सेल के प्रोडक्ट का है, मतलब डिफरेंट डिफरेंट सेल का। तो इन्होंने बताया, ये भी बताया कि एक्चुअली क्या होता है कि सेल जो है डिवाइड कर करके क्या करते हैं, कई सारे सेल बना के टिश्यू बनाते हैं। तो लाइक से कि this one is tissue. और एक सेल ऐसे जो आए डिवाइड किए, तो ऐसे एक सेल नहीं, मान लिया जाए ऐसे कोई दूसरे इस टाइप के सेल भी आए होंगे डिफरेंट शेप के मान लिया जाए, तो वो भी डिवाइड करके क्या किए होंगे, दो, दो से चार, तो वो भी अपना एक ग्रुप बनाए होंगे। और उस ग्रुप को भी आप क्या बोलेंगे, ये एक डिफरेंट टाइप का सेल है, ये एक डिफरेंट टाइप का टिश्यू है। तो बोले कि ये टिश्यू एक डिफरेंट टाइप का काम करेगा उस प्लांट के अंदर, ये टिश्यू एक डिफरेंट टाइप का काम करेगा उस प्लांट के अंदर। अब देखिए यार, प्लांट के अंदर ऑर्गन नहीं होता, आपको मैं बता दूं, प्लांट के अंदर ऑर्गन बात नहीं करते, प्लांट के अंदर टिश्यू तक ही मिलता है। तो इन्होंने बस इतना ही बोला कि ये सेल जो है, ये सेल डिवाइड करके अ ग्रुप ऑफ सेल बनाता है जिसको बोलते हैं टिश्यू।
और टिश्यू के अंदर एक ही जैसे सारे सेल होंगे। Here this one, this one. हाँ, फंक्शन सेम हो गया पक्का है, स्ट्रक्चर सेम भी हो सकता है, डिफरेंट भी हो सकता है। इन सारे चार जो इसमें दिख रहे हैं इन सब का सेम काम होगा। अब हो सकता है ये सब अपना नंबर और बढ़ा ले लो यहाँ, लेकिन है ये एक ही ग्रुप के सेल, तो टिश्यू है। तो इन्होंने बोला कि एक्चुअल में ये दियर प्रोडक्ट क्या है, टिश्यू है। दियर प्रोडक्ट क्या है, टिश्यू है। और प्लांट के अंदर आप ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम ये सब बात नहीं कर सकते। प्लांट के अंदर इन एक्चुअल टिश्यू सिस्टम तक ही पाया जाता है, सेल, सेल से टिश्यू, ऑर्गन भी नहीं। लेकिन बहुत सारे बुक में लिखा मिलेगा ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम, अपना अपना मत है। प्लांट के अंदर टिश्यू तक मिलता है, ठीक है। तो इन्होंने बोला कि मेरा यही कंक्लूजन है। साइंटिफिक कम्युनिटी को इनका कंक्लूजन सही लगा, मान लिया। All plants are made up of cells and their product. लोगों को लगा कि जो भी है ठीक है, एक्सपेरिमेंटल नहीं है, मतलब कि बहुत सारे प्लांट पर इन्होंने काम किया है, तो अगर ये ऑल वर्ड बोल रहा है तो ठीक है, चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा नहीं है कि बिना काम किए बोल रहा है, बहुत सारे प्लांट पर इन्होंने काम किया है, लेकिन ऑल प्लांट बोल रहे हैं तो ये तो एक थ्योरेटिकल बात हो गया, लेकिन चलो ठीक है यार, मान लेते हैं। 1838 में इनकी ये सेल कंक्लूजन साइंटिफिक कम्युनिटी के द्वारा एक्सेप्ट हो गई। फिर अगले साल साइंटिफिक कम्युनिटी का प्रेस कॉन्फ्रेंस बैठता है और उसमें एक शख्स आते हैं, महान शख्स, the great T Swan. The great क्यों? Because he was zoologist, because he was zoologist. तो इन्होंने क्या किया, अपनी होल लाइफ में एनिमल का तो स्टडी किया ही किया था, क्योंकि जूलॉजिस्ट हैं, जूलॉजी तो इनका सब्जेक्ट है। साथ ही साथ ये साइड से प्लांट का भी स्टडी करते थे, प्लांट का भी स्टडी करते थे। आपको जान के ताज्जुब होगा, टी स्वान पैसे से लॉयर थे, वकील थे। हम्म, आपको जान के ताज्जुब होगा, पैसे से वकील। अब क्या, अब बोलोगे सर जूलॉजी पढ़ के वकील बनना चाहता था क्या? भाई होता है यार लाइफ में ऐसा कोई टर्न आता है, या फिर हो सकता है वकालत में उनका इंटरेस्ट हो, टैलेंट हो, क्यों नहीं कर सकते हैं। जूलॉजिस्ट होता है टैलेंट है भाई, टैलेंटेड, वो अपना अलग काम भी करता है, अपना अलग काम भी करता है। लेकिन इनको जब भी टाइम मिलता था ये ज्यादातर एनिमल पे स्टडी करते थे और प्लांट पे भी स्टडी करते थे, मतलब इनका मतलब गजब इंटरेस्ट था स्टडी में। इन्होंने अपने लाइफ में जो भी एनिमल के स्टडी किए, इन्होंने एक चीज पाया कि जितने भी एनिमल होते हैं उसकी जो आउटर मोस्ट बाउंड्री होती है सेल की, ये आउटर मोस्ट बाउंड्री सेल, देखा ये बड़ा फ्लेक्सिबल मेम्ब्रेन होता है। बस उन्होंने क्या बोला कि all animal cell is surrounded by a flexible membrane. क्या बोला? फ्लेक्सिबल मेम्ब्रेन, मतलब लचीला टाइप का होता है। इन्होंने ऐसा जज किया स्टडी के दौरान, एक्सपेरिमेंट के दौरान। उस टाइम उसको सेल मेम्ब्रेन नहीं बोला जाता था, आज इसको सेल मेम्ब्रेन कहते हैं। Today known as, known as cell membrane या प्लाज्मा मेम्ब्रेन, इसी को कहते हैं, जो हम पढ़ेंगे आगे एक दो लेक्चर बाद। तो इन्होंने क्या बोला कि ये एनिमल सेल है और जितने भी एनिमल के एनिमल सेल होते हैं फ्लेक्सिबल मेम्ब्रेन से घिरे होते हैं, जिसको आज हम, आज हम लोग बोलते हैं कि आज उसको सेल मेम्ब्रेन कह रहे हैं। तो इन्होंने बस इतने बोला कि एनिमल जो होते हैं, एनिमल के सेल जो होते हैं फ्लेक्सिबल मेम्ब्रेन से घिरे होते हैं।
और फिर ये प्लांट का भी स्टडी करते थे तो उसमें उन्होंने पाया कि ये सेल मेम्ब्रेन प्लांट में भी होता है, लेकिन इसके बाहर एक फ्लेक्सिबल चीज, मतलब ये फ्लेक्सिबल है, इसके बाहर एक हार्ड चीज होता है ये, और इसको उन्होंने बोला कि this one is cell wall. क्योंकि ये वॉल है, बाहर की कवरिंग है, तो इसको उन्होंने क्या बोला कि this one is cell wall, और बोला कि ये तो हार्ड है। और इन्होंने ऐसा बताया कि ये, ये केवल प्लांट में मिलता है। देखो ये कहना गलत, एनसीईआरटी ने लिख दिया कि found only in plant, but आप पूरा लाइन पढ़िए। अकॉर्डिंग टू थियोडर स्वान, यानी कि T Schwann, cell wall is only found in plant not in animal, ये है पूरा लाइन। अब इसका मतलब ये नहीं कि सेल वॉल केवल प्लांट में मिलता है, बैक्टीरिया में भी मिलता है, फंजाई में भी मिलता है, कल हम आपको सेल वॉल पढ़ाएँगे। लेकिन इन्होंने जो ये जो बोल रहे हैं, ये चूँकि एनिमल और प्लांट पर स्टडी किए, तो इनको ऐसा दिखा कि जो एनिमल सेल की आउटर मोस्ट बाउंड्री है वो फ्लेक्सिबल मेम्ब्रेन है, और जो प्लांट सेल की आउटर मोस्ट बाउंड्री है वो हार्ड लेयर सेल वॉल है, और उसके अंदर फ्लेक्सिबल मेम्ब्रेन है। तो इन्होंने बोला कि cell wall is the unique feature of plant. इन्होंने ऐसा बोल दिया कि cell wall is unique feature of, unique feature of plant cell, इन्होंने ऐसा कहा प्लांट सेल। और यहाँ उन्होंने क्या बोला, all animal cell is surrounded by, all animal cell is surrounded, S O double O R O U N D, surrounded by a flexible membrane, a flexible membrane, जिसको आज हम लोग सेल मेम्ब्रेन के नाम से जानते हैं। अब भाई ऐसे तो थोड़ी होगा कि ऐसे भी आप घुसे प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ भी बोल देंगे, हो गया आपका एक्सेप्ट, ऐसा थोड़ी होता है। ये प्लांट सेल और ये एनिमल सेल, मतलब इन्होंने प्लांट सेल से ये लाइन चूज किया था बोलने के लिए, एनिमल सेल से ये लाइन चूज किया था और प्लांट सेल से ये लाइन चूज किया था बोलने के लिए अपने स्टडी के दौरान, ये चीज इन्होंने निकाला। अब ऐसे तो नहीं बोल सकते ना। इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या बोला कि हम एक हाइपोथेसिस देना चाहते हैं। अब भाई हाइपोथेसिस क्या होता है पहले तो समझे। अब देखो ये तो क्या दिए थे सेल कंक्लूजन्स। देखो होता क्या है ना, साइंस में तीन चीजें होती है, आपको मैं बता रहा हूँ। साइंस में तीन चीजें होती है। एक होता है कंक्लूजन्स, इसी को बोलते हैं, इससे पहले आता है इमेजिनेशन, इमेजिनेशन, ठीक है, फिर आता है कंक्लूजन, फिर आता है हाइपो, ये दोनों लगभग एक ही चीज होता है, इमेजिनेशन और कंक्लूजन्स। फिर आता है हाइपोथेसिस, तब आता है थ्योरी, तब आता है प्रिंसिपल, और तब आता है लॉ। मान लो हमने कोई भी चीज ऑब्जर्व किया, हमने ये चीज देखा, इमेजिन किया ऐसा होता होगा यार, ऐसे हमने देखा ऐसा होता होगा, तो हमने कुछ कंक्लूड कर लिया। अब विदाउट एनी एक्सपेरिमेंट मैं जो चीज बोल रहा हूँ, मैं जो चीज बोल रहा हूँ उसका विदाउट एनी एक्सपेरिमेंट अगर मैं कोई भी चीज बोल दूँ तो that is hypothesis. मतलब हाइपोथेसिस और कंक्लूजन लगभग लगभग एक ही चीज है।
इमेजिनेशन, कंक्लूजन, हाइपोथेसिस एक ही चीज है, मतलब मुझे ऐसा लगता है। अब मैं इसका एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन मेरे पास नहीं है, मैंने किया नहीं है सारा काम, मुझे ऐसा लगता है यार, मतलब सब में ऐसा ही होता होगा, ऐसा लगता है मुझे। तो ये सब एक ही चीज है, इमेजिनेशन, कंक्लूजन, हाइपोथेसिस, मतलब कि मुझे ऐसा लगता है। अगर आपकी वो चीजें एक्सपेरिमेंटली भी वेरीफाइड हो गई, एटलीस्ट कुछ कुछ चीजों में तो एक्सपेरिमेंटली आपका ये चीजें वेरीफाइड हो गया, तब आपके उस हाइपोथेसिस को थ्योरी का दर्जा दिया जाता है कि फलाना थ्योरी। और अगर आपका वो थ्योरी ज्यादातर चीजों पर एप्लीकेबल हो, जिस चीजों के लिए आप दिए हैं, तब उसको प्रिंसिपल कहने लगते हैं। और अगर आपका वो जो कंसेप्ट आप दिए बिना सोचे, मतलब बिना एक्सपेरिमेंट किए, वो थ्योरी भी निकल के आया सामने, मतलब एक्सपेरिमेंटली वेरीफाई हुआ, और जिस चीजों के लिए दिया उस पर ज्यादातर पे एप्लीकेबल हुआ, एप्लीकेबल हुआ, और देखा गया कि जिस चीज के लिए आपने जो हाइपोथेसिस दिया था वो एक्सपेरिमेंटली उस चीजों पर हर इंडिविजुअल पर एप्लीकेबल है, तब आपके उस हाइपोथेसिस को लॉ का दर्जा मिल जाता है। ये होता है साइंस, साइंटिफिक कम्युनिटी का अपना एक रूल होता है। तो इन्होंने बोला कि मैं एक हाइपोथेसिस, इन्होंने क्या दिया था कंक्लूजन्स, इन्होंने क्या दिया था कंक्लूजन्स, इन्होंने क्या दिया सेल हाइपोथेसिस, एक ही चीज है लगभग, लेकिन नाम अलग। इन्होंने क्या बोला कि मैं सेल हाइपोथेसिस दे रहा हूं, मैं सेल हाइपोथेसिस दे रहा हूं, और बोला कि मेरे सेल हाइपोथेसिस का दो स्टेटमेंट है। पहला, all animals are uh, all animals cell is surrounded by a flexible membrane, and दूसरा cell wall is unique feature of plant cell. और सबसे पहला स्टेटमेंट मेरे सेल हाइपोथेसिस का है कि all plant and animal are made up of, all plant and animal are made up of, are made up of cell and product of cell, and product of cell. तो तुमको नहीं लगता कि ये लाइन और ये लाइन लगभग एक ही है? बस अंतर इस बात का है कि इन्होंने केवल ऑल प्लांट बोला है, इन्होंने ऑल प्लांट एंड एनिमल भी बोला है, all plant and all animal. क्यों बोला ऐसा? मैंने पहले ही कह दिया, ये तो जूलॉजिस्ट है, ये तो प्लांट पे भी स्टडी किया, एनिमल पे भी स्टडी किया है। जब इनको कुछ प्लांट पे स्टडी करके ऐसा लग सकता है कि all plant are made up of cells and their product, तो इनको ऐसा क्यों नहीं लग सकता एनिमल प्लांट दोनों पे स्टडी करके कि all plant and all animals are made up of cell and product of cell? अब कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि ये जूलॉजिस्ट चोर है। नहीं है, नहीं है। अरे एक साल पहले इनका कंक्लूजन छपा है, कितना चोरी कर लेगा यार उसका। ये अलग देश के हैं, ये जर्मनी के रहने वाले हैं, ये ब्रिटेन, ये ब्रिटेन के रहने वाले हैं, ब्रिटिश हैं ये, तो उसका कंसेप्ट कैसे चोरी कर लेगा? उस टाइम मीडिया इतना ज्यादा ये थोड़ी पॉपुलर था कि उनका कंसेप्ट तुरंत एक साल में इनके पास आ जाए और ये छाप दे। नहीं, एक्चुअल में क्या दोनों इंडिपेंडेंट वर्क कर रहे थे।
दोनों अपना इंडिपेंडेंट एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, दोनों अपना इंडिपेंडेंट, एक ने सेल हाइपोथेसिस दिया, बस अगले साल, इनके अगले साल 1838 के अगले साल 1839 में इनका कंक्लूजन क्या था? All plants are made up of cell and their product. इनका कंक्लूजन क्या था? तीन को, all plant are made up of cell and product of cell. दूसरा हियर, ये पहला, ये दूसरा, ये दूसरा स्टेटमेंट है, here this one, all animal cell is surrounded by flexible membrane. और तीसरा क्या? Cell wall is unique feature of plant cell. ये तीन स्टेटमेंट इस सेल हाइपोथेसिस का है, जो किसने दिया है? टी स्वान ने, जोलॉजिस्ट ने। अब बताओ, ये वाली दोनों लाइन अगर कभी आपको मिल जाए एग्जाम में कि all animal cell is surrounded by flexible membrane which is today known as cell membrane, ये लाइन किसने दिया है? आंसर जाएगा टी स्वान। ये देखो एनिमल सेल के बारे में अगर बोल रहा है तब तो आपके सा-, सामने ये आना भी नहीं चाहिए दिमाग में, स्लीडेन। और अगर ये लाइन आ जाए कि cell wall is unique feature of plant cell, तो देखो यहाँ पर cell wall is unique feature of plant cell बोला है तो आपके दिमाग में स्लीडेन भी आ सकता है, लेकिन स्लीडेन बाउंड्री के बारे में बात ही नहीं कर रहे हैं, वो तो कर रहे हैं कि all plant are made up of cell and their product, वो तो बाउंड्री की बात ही नहीं कर रहे ना। बाउंड्री की बात कौन कर रहा है? स्वान कर रहा है। तो ये लाइन में जब भी आएगा तो आप क्या सोचोगे कि किसने बोला ये बात, ये बात किसने कहा? अच्छा बताओ, मतलब ये, ये बात कोई कैसे कर सकता है कि cell wall is unique feature of, uh, plant cell, मतलब कि एनिमल में नहीं मिलता है। जो एनिमल प्लांट दोनों का स्टडी किया होगा वही ना ऐसा कह सकता है जी। बोले बात मैंने समझ में आया, हैंड रेस करो। जो दोनों का स्टडी करेगा उसी वही ना ये बात कह सकता है कि प्लांट का यूनिक फीचर है, एनिमल में नहीं मिलेगा। ये बात स्लीडेन कैसे कर सकता है? स्लीडेन तो सिर्फ प्लांट का स्टडी किया है, एनिमल का किया ही नहीं है, इसलिए ये लाइन मिले तो स्लीडेन। अब फंसता यहाँ है, तो अगर केवल ऑल प्लांट लिखा मिले तब तो आप क्या सोचोगे? Schleiden. All plant and all animal दोनों लिख दे तो आप क्या सोचोगे कि ये स्वान की बातें हैं। तो कुल मिला के 1838 और 1839 तक में ये बात सामने आ गई कि एनिमल और प्लांट जो होता है सेल का ही बना होता है। और कुछ बातें ये समझ में आ गई कि सेल और सेल के प्रोडक्ट से ही, मतलब सेल, अब एनिमल में बात करोगे प्रोडक्ट ऑफ सेल क्या, तो इसमें वही कि सेल, सेल से मिलके टिश्यू बनता है, टिश्यू से मिलके ऑर्गन बनता है, ऑर्गन से मिलके ऑर्गन सिस्टम बनता है, ऑर्गन सिस्टम से ऑर्गेनिज्म बनता है। लो इन शॉर्ट बता देते हैं कि अगर कोई सेल है, मान लो ये कोई सेल है, ऐसे एक सेल ने डिवाइड करके कई सारे सेल बनाए ग्रुप में, उसको टिश्यू कहते हैं, ठीक है। जब ऐसे डिफरेंट टाइप के कई सारे टिश्यू, हमने कहा ना इस टाइप के भी टिश्यू बने होंगे इस टाइप के सेल से, ऐसे कई सारे टिश्यू, ऐसे कई सारे टिश्यू मिल जाए आपस में तो ऑर्गन बनता है। और ऐसे कई सारे ऑर्गन मिल जाए आपस में, मान लो कि यह एक ऑर्गन है जिसमें डिफरेंट टाइप का टिश्यू है, लो लो, ऐसे और भी कोई ऑर्गन होगा ना यार, ये मान लो ये एक ऑर्गन है उसमें डिफरेंट टाइप का टिश्यू है, ये लो डिफरेंट टाइप का टिश्यू है, या हच वाला एक टिश्यू है, स्टार वाला एक टिश्यू। तो अगर डिफरेंट टाइप के ऑर्गन मिलके एक बॉडी के अंदर वर्क करने लग जाए तो वो ऑर्गन सिस्टम कहलाने लगता है।
और जिस बॉडी के अंदर ये ऑर्गन सिस्टम चल रहा है वो ऑर्गेनिज्म कहलाता है। ये है लिविंग हायरार्की, मतलब सेल से ही सब कुछ बना है फाइनली। अब सेल किस चीज से बना वो तो हम आपको आगे पढ़ाएँगे कल। तो कुल मिला के ये ये सारे, ये टिश्यू, ऑर्गेन या ऑर्गन सिस्टम, फाइनली ऑर्गेनिज्म, ये सब कुछ क्या है? ये सब कुछ फाइनली ये प्रोडक्ट ऑफ सेल ही है, प्रोडक्ट ऑफ सेल ही है। तो फाइनली यहाँ से कंक्लूजन ये निकल के आया कि all animal and plant are made up of cell. अब जब 1839 में स्वान ने अपना सेल हाइपोथेसिस दे दिया और ये एमजे स्लिडेन ने 1838 में अपना ये सेल कंक्लूजन दे दिया था प्लांट के बारे में, तो स्लिडेन और स्वान को लगा हम दोनों में से किसी का भी बात थ्योरी लायक अभी बना ही नहीं है, क्यों ना हम दोनों मिलके अपनी बातों को एक्सपेरिमेंटली वेरीफाई करें और दोनों मिलके थ्योरी दे दें। अगर दोनों मिल जाएँगे तो काम हो जाएगा आसान। दोनों ने एक दूसरे को कॉन्टेक्ट किया और कॉन्टेक्ट किया जिस भी जरिए से किया, उस टाइम जो भी फैसिलिटी होगा कॉन्टेक्ट किया, और फाइनली दोनों ने मिलके 1838 में जो एमजे स्लिडेन ने, एमजे स्लिडेन ने, एमजे स्लिडेन ने जो 1838 में, 1838 में सेल कंक्लूजन दिया था, सेल कंक्लूजन दिया था, और टी स्वान ने, टी स्वान ने, तुम क्या कर रहे हो शिवानंद, तुम लेक्चर देख रहे हो या केवल तब से लिख रहे हो? लेक्चर सुन रहे हो या फिर तुम लिख रहे हो या कुछ पूछना चाहते हो? तब से लड़का केवल इधर लिख रहा है, कभी यहाँ लिख रहा है, देखो ये ये वही लिखा है, यहाँ पे वही लिखा है। अब लेक्चर सुन रहा है या फिर लिख रहा है, ध्यान से सुन रहा है कि नहीं सुन रहा है, कि टाइम पास कर रहा है, वो तो हमसे क्लास के बाद बात कर ही लेंगे ना, उसके बाद इसका हम क्लास लगा लेंगे आज। टी स्वान, टी स्वान ने क्या किया, 1839 में, 1839 में सेल हाइपोथेसिस दे दिया। अब दोनों ने एक दूसरे को क्या किया, कॉन्टेक्ट किया। बोला स्लिडेन साहब और स्वान साहब दोनों ने मिला आपस में, कहा क्यों ना हम दोनों अपने आप अपने सेल कंक्लूजन और हम अपने सेल हाइपोथेसिस को मिला के क्यों ना एक सेल थ्योरी दे दिया जाए, कुछ चीजें एक्सपेरिमेंटली कर लेते हैं वेरीफाई, फिर तो थ्योरी दे ही सकते हैं, साइंटिफिक कम्युनिटी मान ही लेगी। तो चक्कर ये पड़ा कि वही होता है ना, जब पार्टनरशिप करते हैं तो फिर वहाँ पे क्रेडिट का चक्कर हो जाता है। तो स्लिडेन और स्वान आपस में इस बात को पहले डिसाइड किए कि सेल थ्योरी का क्रेडिट किसको जाएगा, हमको या आपको। तो दोनों ने आपस में ये डिसाइड किया कि देखिए सेल थ्योरी दोनों मिलकर प्रपोज कर रहे हैं, जब भी पूछा जाएगा दुनिया के सामने कि सेल थ्योरी किसने दिया तो किसी एक का नाम लिया ही नहीं जाएगा, दोनों का नाम साथ लिया जाएगा। MJ Schleiden and T Schwann ने दिया है। किसी एक का नाम लेने वाला लोग मतलब आधा आधा अधूरा जवाब दे रहा है। इसलिए अगर आपसे आज के बाद सवाल पूछा जाए कि सेल थ्योरी दिया किसने है, तो MJ Schleiden plus T Schwann ने।
कब दिया गया है? 1838 से लेकर 1839 तक में दिया गया है। ये पूरा ड्यूरेशन होगा। थ्योरी को लिखने में इतना समय लग गया। तो cell theory given by M J Schleiden and T Schwann when 1838 to 39। लेकिन अगर कोई एक ऑप्शन हो तब फिर वही आप, अगर टी स्वान ही सिर्फ ऑप्शन में हो, तीन अलग नाम हो तो आप टी स्वान को चुनेंगे, दोनों हो तो दोनों चुनेंगे। अब दोनों का नाम लिख के कोई आदमी बहुत नहीं बोल रहा है तो क्वेश्चन ही गलत है, क्योंकि बहुत हो जाएगा आंसर। रही बात सेल कंक्लूजन का, तो स्टेटमेंट क्या था, ये ये था, ये देखो सेल कंक्लूजन का statement, all plants are made up of cell and their products. Cell hypothesis का कंक्लूजन ये था कि ऑल प्लांट एनिमल एलिमेंट। तो इन दोनों ने क्या किया, अपने इस दोनों स्टेटमेंट को मिला के एक स्टेटमेंट बनाया सेल थ्योरी का, और बोला कि वो स्टेटमेंट होगा सेल थ्योरी का पहला statement, all livings are made up of. लो अब डायरेक्ट लिविंग्स डाल दिया, all livings are, all livings are made up of, all livings are made up of cell and their products. लो अब डायरेक्ट ऑल लिविंग्स बोल दिया एंड देयर प्रोडक्ट्स। एक लाइन तो यहाँ से सेल थ्योरी का ये दोनों ने मिलकर दिया है लाइन, क्योंकि दोनों के सेल कंक्लूजन सेल हाइपोथेसिस दोनों से मिलकर लाइन बना। और दूसरा यहीं से इन्हीं दोनों ने पहली बार बोला कि cell is basic and fundamental unit of life. Cell is fundamental, वो एनसीईआरटी में लाइन है ना, लाइन है ना, इन्हीं का है। Cell is fundamental structural and functional unit of life, functional unit of life. और ये 1838-39 में ये सब इन दोनों की बातें तो एक्सेप्ट हो ही गई थी, फिर इन दोनों ने मिलकर थ्योरी प्रपोज कर दिया 39 ईयर के लास्ट तक में ही, और ये थ्योरी हिट हो गई, ये थ्योरी हिट हो गई, और आज तक हम इन थ्योरी को फॉलो करते हैं। All livings are made up of cells and their products. Cell is fundamental structure and function unit of life. All livings मतलब दुनिया में जितने भी लिविंग्स हैं सबके अंदर सेल से बना और सेल के प्रोडक्ट से बना है। सेल का प्रोडक्ट अलग अलग लिविंग्स के अंदर अलग अलग है, कहीं पर टिश्यू तक ही है, कहीं पर ऑर्गन तक है, तो कहीं पे सेल ही अपने आप में ऑर्गेनिज्म है, तो ये एंड दियर प्रोडक्ट वहां पे लाइन नहीं है सही, मतलब ऐसा थोड़ी कि गलत है। ऑल लिविंग्स के लिए बोला है तो आगे का ये पूरा लाइन लिखना तो जरूरी है ना, लेकिन यहाँ पे सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है तो कोई बात नहीं है, all livings are made up of cell, वहां तक ये लाइन तो अप्लीकेबल है। और सेल फंडामेंटल स्ट्रक्चर फंक्शन होता है, ये अभी हम आपको स्टार्टिंग में समझा चुके हैं। तो कुल मिला के ये थ्योरी बहुत हिट हो गई 1838-39। अब तो क्या एमजे स्लीडेन और एमजे स्वान दोनों एकदम मस्त मोटा वाला टाई लगा के घूमने लगे, मार्केट में पूरा इज्जत मिलने लगा, एकदम मोटा वाला टाई कॉलर में लगा के घूमने लगे।
मस्त इज्जत मिलने लगा इनको मार्केट में। सेल थ्योरी देने वाले ये दोनों शख्स हैं, और सीना चौड़ा करके। उसके बाद आते हैं कई सारे साइंटिस्ट जिनको इनका ये मोटा सा टाई पसंद नहीं आया, और एमजे स्लीडेन और टी स्वान को बुलाते हैं चौराहे पर, और चौराहे पर सभी लोगों को जमा कर लेते हैं और कहते हैं अरे वो एमजे स्लीडेन और टी स्वान, बहुत तुम क्रेडिट ले लिए, चलो एक बात बताओ, तुम जो इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रहे हो कि सारा लिविंग सेल का बना है और cell basic and fundamental unit of life है, ये सेल आया कहाँ से? ये सेल आया कहाँ से? Means from where, from where this cell arised, from where this cell arised. जिस सेल की आप बात कर रहे हो ये सेल आया कहाँ से? आप कह रहे हो all living are made up of cell and their product, their product भी सेल ही है, टिश्यू में फाइनली सेल ही है। ये सब सेल आए कहाँ से ये बताइए। आप जानते हैं एमजे स्लीडेन और टी स्वान के पास इसका जवाब था ही नहीं। उस दिन तो उन्होंने बहाना बना के निकल लिया कि ठीक है ठीक है आप लोग को बताएँगे, ऐसे थोड़ी होता है रोड चौराहे पर आप रोक के कुछ भी पूछ लेंगे, बताएँगे बताएँगे आपको। अब टी स्वान एमजे स्लीडेन दिमाग लगाने लगे, सच में यार हम लोग इतना बड़ा बड़ा बात कर दिए, सोचे नहीं कि सेल आया कहाँ से जिसकी हम बात कर रहे हैं। अब लोग इसको जब भी ये मार्केट निकलते थे लोग इसको घेर लेते थे, चल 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 इधर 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 इधर, सेल कहाँ से है, सेल कहाँ से आया, इनको तो पता था ही नहीं, ना ये बता पा रहे थे। इन लोगों ने बहाना बना लिया कि अब जो अब लोग जब भी पकड़ेंगे हमें पूछने के लिए सेल कहाँ से आया, बहाना बना के भाग जाएँगे, क्या पता तो है ही नहीं ना। जब भी लोग पकड़ते थे, अरे चलो चलो इधर आओ, सेल कहाँ से आया, अरे भाई मेरे घर में काम है आज मुझे जाने दो। कल कोई कहीं जा रहे हैं, कोई पकड़ लिया, सेल कहाँ से आया बताओ, आज मेरा बर्थडे है मुझे केक काटना है जाने दो। मतलब ये आपस में एक दूसरे के साथ ऐसा म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग बना लिया था कि कभी एमजे अगर अकेले पकड़ा जाए तो टी स्वान उसको मिस कॉल मारता था, कहाँ हो दोस्त जल्दी आओ इमरजेंसी है। और अगर टी स्वान कहीं अगर अकेले पकड़ा गया तो एमजे उसको मिस कॉल मारता था, जल्दी आओ दोस्त इमरजेंसी है। सामने वाला समझ जाता था इमरजेंसी है जाने दो। ऐसे ही चलता रहा, आज तक इन दोनों से कभी इस जवाब नहीं मिला कि सेल आया कहाँ से। बहाना बनाने का अच्छा जरिया खोजा, बोला जहाँ हम फंसे तुम हमको मिस कॉल मारना, हम बोलेंगे देखो इमरजेंसी कॉल आ रहा है, अभी मुझे जाने दो, मैं बता दूँगा सेल कहाँ से आया है। लेकिन बता कभी नहीं पाए। समय बीतता गया, एमजे स्लीडेन स्वान ने कोशिश की बताने की, लेकिन इनको समझ में नहीं आ रहा था कि क्या बताया जाए। समय बीतता गया और एक शख्स आते हैं और वो बता जाते हैं ये सेल आया कहाँ से। वो शख्स कौन है और वो कैसे बताते हैं, इसके जानने के लिए आप देखते रहिए हमारा अगला एपिसोड। इस मीटिंग को समाप्त करते हैं, अगले मीटिंग में हम ये डिस्कस करके ही आज की क्लास समाप्त करेंगे कि वो सेल आया कहाँ से। कुल मिला के अभी तक फिलहाल इस सेल थ्योरी की ड्रॉबैक क्या है? ड्रॉबैक ये है कि सेल आया कहाँ से इस बात का पता नहीं है सेल थ्योरी देने वाले को, लेकिन सेल थ्योरी की दो स्टेटमेंट सही है, लेकिन सेल कहाँ से आया यही नहीं पता है, इसीलिए सेल थ्योरी का ड्रॉबैक है।
और सेल थ्योरी देने वाले साइंटिस्ट ये दोनों कुल मिला के ये सारी बातें। अब रही बात, अभी हम बताएँगे, अगला कौन वो शख्स ये बताएगा कि सेल कहाँ से आया। रही बात, एग्ज़ाम में यहाँ से कुछ कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस आते हैं। पहली बात तो यही पूछ लिया जाता है कि सेल थ्योरी किसने दिया, ये सब आप खेल लोगे, हमको पता है। एक कंफ्यूजिंग क्वेश्चन आता है कि एमजे स्लिडेन कौन थे? तो मैंने पहले ही बोला कि ये जर्मन बॉटनिस्ट थे। और टी स्वान कौन थे? मैंने पहले कहा ये ब्रिटिश जूलॉजिस्ट थे। तो पहली बार बॉटनिस्ट और जूलॉजिस्ट में कई बार आपको फंसा लेता है। तो देखिए आप स्वान जानते हैं ना, स्वान हंस हंस का नाम है स्वान इंग्लिश में, और संस्कृत में स्वान का मतलब कुत्ता भी होता है। तो स्वान हो संस्कृत में कुत्ता या इंग्लिश में हंस, या जानवर है कि प्लांट है, स्वान का मतलब ही संस्कृत में कुत्ता होता है, ठीक है। इंग्लिश में स्वान का मतलब हंस होता है ना, इससे याद रखो ना, ट्रिक बता रहे हैं। तो स्वान इंग्लिश में हंस, हंस होता है एनिमल, मतलब स्वान जूलॉजिस्ट होंगे। और स्वान अगर जूलॉजिस्ट कि बॉटनिस्ट का ट्रिक नहीं बताओगे क्या? नहीं बताएँगे। अगर स्वान जूलॉजिस्ट हो गए तो ज़ाहिर सी बात है स्लेडन क्या हो गया, बॉटनिस्ट हो गए। अब बात फंसता है देश का, कि देश कैसे याद रखें, कौन जर्मनी के कौन ब्रिटिश, क्योंकि ये भी आ चुका है एग्ज़ाम में। तो देखो हमारा बस एक ही ट्रिक है कि बीबी किसी काम की नहीं, बीबी किसी काम की नहीं, लेकिन जीबी बहुत काम की है। क्या बोला मैंने? बी ब्रिटिश बॉटनिस्ट एक साथ कभी मत लाना सामने। बीबी किसी काम की नहीं, लेकिन जीबी बहुत काम की है। देखते हो अभी दो दो हज़ार जीबी का हम लिए हुए हार्ड डिस्क, उसमें कितना सारा स्टडी मटेरियल मेरा स्टोर है। जीबी बहुत काम की है, जितना ज़्यादा जीबी उतना ज़्यादा काम निकलेगा। बीबी किसी काम की नहीं है, बस मैं ट्रिक के लिए बता रहा हूँ, ठीक है, कोई लोग दिल पे ना लें। ये बीबी किसी काम की नहीं है, मतलब ब्रिटिश बॉटनिस्ट ऑप्शन में रहे तो वो किसी काम का नहीं है, वो ऑप्शन गलत होगा। अब अगर ब्रिटिश बॉटनिस्ट काम का नहीं है, जीबी काम का है, मतलब जर्मन बॉटनिस्ट, और बॉटनिस्ट कौन था मैंने बता दिया कि जोलॉजिस्ट कौन था, स्वान, तो बॉटनिस्ट कौन था, स्लीडेन, कहाँ का था, तो जीबी काम की है, जर्मन बॉटनिस्ट था, तो ज़ाहिर सी बात है कि ब्रिटिश जोलॉजिस्ट होगा। अब ये ब्रिटिश है कि पाकिस्तानी है कि हिंदुस्तानी है, इतना तो आपको याद रखना पड़ेगा ना यार, इसलिए तो बता रहे हैं बीबी किसी काम की नहीं है, मगर इसी से मिलता जुलता जीबी काम की है। तो जर्मन बॉटनिस्ट कौन हो गया, स्लीडेन हो गया, और ये ब्रिटिश जोलॉजिस्ट कौन हो गया, स्वान हो गया। तो ये कुल मिला के सवाल आता है, इसका भी मैंने ट्रिक बता दिया। अभी आप इस मीटिंग को मैं खत्म कर रहा हूं, फिर अगला मीटिंग क्रिएट करूंगा। अभी आप कितना कुछ पढ़ लीजिए। सेल थ्योरी में जहां हेडिंग डाला होगा ए वी ये यहाँ इस सेल थ्योरी के स्टेटमेंट तक, यहाँ तक, उसके आगे हेडिंग डाला होगा रेडोल्फ वर्च्यू, ऐसा कुछ लिखा होगा, इसके पहले तक यहाँ तक पढ़ लीजिए, रेडोल्फ वर्च्यू के पहले तक यहाँ तक, और उसके बाद हम नया मीटिंग क्रिएट करते हैं, ठीक है।